एक जगे जहाँ पत्रों में च्छिपा है रहस्य जहाँ पत्रों के पीछे मौजूद है लंबी लकीरें जहाँ खिसटते हुए आगे बढ़ रहे हैं पत्थर आगे कौन सी है वो जगे जो नासा के लिए भी एक पहेली बन गई यह रिपोर्ट देखिए रेस्ट्रेक प्लाया टेथ वैली कालिफॉर्णिया यहाँ पत्थरों में च्छुपा है रहस्य किसटते हुए आगे बढ़ रहे पत्थर पत्थरों के पीछे मौजूद लंबी लकीरें दुनिया में कई रहस्य ऐसे हैं जिने आज तक सुलजाया नहीं जा सका है यह रहस्य इतने विचित्र हैं कि इन्हें जितना भी सुलजाने की कोशिश की जाती हैं यह उतनी ही उलच जाते हैं ऐसा ही एक रहस्य है कैलिफोर्निया के टेथ वैली में मौजूद रेस ट्रेक प्लाया में डेथ वैली संयुक्त राष्ट अमेरिका के दुराज निवादा और कैलिफोर्निया के बॉर्डर पर है यहां पर दुनिया की एक अध्धुत प्राकिर्टिक घटना होती है जिसने सब को आश्चर में डाल रखा है देखा जाए तो कैलिफोर्निया की टेथ वैली की संड़शना और तापमाद वैसे भी भूव एक्यानिकों को हमेशा से चौकाता रहा है लेकिन यहां पर कुछ ऐसा भी है जिसने इनसानी दिमाग को परिशान कर रखा है वो हैं यहां की खिसकते पत्थर इसलिए इन्हें सेलिंग स्टोन्स के नाम से भी जाना जाता है बिना किसी हल चल खुद बखुद खिसकते ये पत्थर पर्सों से आज तक एक रहस ही बने हुए है यहां के रिस्ट्रेक शित्र में 320 किलोग्राम तक के पत्थरों को जगह बदलते देखा गया है इन पत्थरों को ना तो कोई एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाता है और ना ही यहां किसी इनसान या जानवर के पैरों के निशान नजर आते हैं पत्थरों के खिसकने का रहस से नासा के लिए बना पहली डेथ वैली में पत्थरों का खुद बखुद खिसकना नासा के लिए भी एक पहली बना हुआ है रेस्ट्रेक पलाया धाई मिल उत्तर से दक्षिड और एक दश्मलो दो पांच मिल पूरव से पश्चिम तक बिल्कुल सपाथ है यहां पर ऐसे एक सुपचास से भी जादा पत्थर मौजूद है हलाकि इस घटना को किसी ने भी खुद अपने आँखों से नहीं देखा लेकिन पत्थरों के जगे बदलने के निशान आज भी देखे जा सकते हैं पत्थरों की इन गत्विधियों पर हुई शोत इस रहस्य को सुलजाने के लिए 1972 में बैग्यानिकों की एक टीम बनाई गई टीम ने पत्थरों के एक गुरूप बना कर उस पर साथ बर्शों तर अध्यन किया शोत किया उस वक्त केरीन नाम का लगभग 317 किलोग्राम का पत्थर अध्यन और शोत के दौरान टस से मस नहीं हुआ लेकिन जब वैग्यानिक कुछ वर्शोबाद वहाँ वापस लोटे तो उन्होंने उस पत्थर को एक किलोमीटर दूर पाया वैग्यानिकों का ये भी मानना है कि देज रफ्तार से चलने वाली हवाओं के कारण भी ऐसी घटना हो सकती है लेकिन इस आलोकिक घटना को लेकर वैग्यानिक भी एकमत नजर नहीं आते कुछ वैग्यानिकों का ये भी मानना है कि पत्थरों के गद्विधी का कारण मौसम की खास इस्तिती भी हो सकती है वही कुछ लोग इसकी वज़ा पारलोकिक शक्तियों को बताते हैं तमाम तरक वितरकों के बावजूद अभी तक साफ तौर पर साबित नहीं हो पाया कि आखर इसका राज क्या है और क्यों पत्थर अपने आप अपने इस्थान से खिसक जाते हैं